जैकलिन फर्नांडिस के बाद अब सुकेश चंद्रशेखर केस में Nora फतेही की गर्दन बुरी तरह से फंस गई है। ईडी ने नोरा के उस झूठ को पकड़ लिया है जिसे वो इतने दिनों से छिपाए घूम रही थी। ईडी के हाथ नोरा की पर्सनल चैट लग गई है, जिसमें सब कुछ साफ हो गया है। 200 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के केस में जब नोरा ने ईडी से पूछताछ की थी तो उन्होंने खुद को इस केस से पीड़ित बताया था। सुकेश ने नोरा को डेढ़ करोड़ रुपए की बीएमडब्ल्यू कार गिफ्ट की थी। जब ईडी ने इसे लेकर सवाल पूछा तो नोरा ने कहा कि उन्होंने चेन्नई में एक इवेंट किया था तो उसके बदले ये कार उन्हें गिफ्ट में मिली थी। वो नहीं जानती थी कि सुकेश इतना बड़ा ठग है और उसने मेरे साथ भी धोखा किया है। ईडी भी नोरा की बातों में आ गई, लेकिन जब इस केस की परत खुलना शुरू हुई तो पता चला कि नोरा ने ईडी के सामने सिर्फ और सिर्फ झूठ बोला। इंडिया टुडे के मुताबिक ईडी ने नोरा की चैट को एक्सेस कर लिया है, जिसमें यह साफ साफ दिख रहा है कि सुकेश और नोरा कार को लेकर डिस्कशन कर रहे हैं। चैट में सुकेश पूछ रहा है कि कौन सी कार चाहिए। रेंज रोवर कार की फोटो भेजते हुए सुकेश ने नोरा से पूछा, क्या तुम्हें ये पसंद है? हाँ, ये एक अच्छी रफ्यूज कार है, ये बहुत प्यारी और स्टेटमेंट कार है, मैं तुम्हें कुछ और कार भी दिखाता हूँ। अगली चैट में सुकेश ने साफ साफ कहा कि वो ये बीएमडब्ल्यू कार इसलिए गिफ्ट कर रहा है क्योंकि वो नोरा को पसंद करता है। अगर आप एक मिनट के लिए सब कुछ स्पष्ट करने के लिए बोल सकते हैं तो मैं आपकी बहुत तारीफ करूंगा। मुझे आशा है कि आप या आपकी एजेंसी ये नहीं सोच रही होगी कि ये गिफ्ट मैंने क्यों दिया। मैं साफ करना चाहता हूं कि ये गिफ्ट किसी भी तरह के मकसद से नहीं दिया जा रहा, बल्कि इसलिए जब आप किसी व्यक्ति को पसंद करते हैं तो आप उसे उपहार देते हैं। बस इसी वजह से कर रहा हूं और कुछ नहीं। इस चैट के सामने आते ही नोरा का पूरा सच ईडी के सामने आ गया है। अब देखना होगा कि ईडी नोरा के खिलाफ क्या एक्शन लेती है। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।